Mewat नूंह की हिंसा के लिए कौन जिम्मेदार? अब इल्जाम आप सुन रहे हैं, लग रहा है कि ये सब राजनीतिक फायदे के लिए कराया गया। कोई कह रहा है कि स्थानीय लोग नहीं, बाहर से लोग आए थे, राजस्थान से लोग आए थे, तमाम तरीके की बातें मेहमानों के बीच चर्चा आपने ब्रेक से पहले सुनी। ऑडियंस में भी बहुत सारे लोग हैं हमारे साथ जो सवाल पूछना चाहते हैं। जरा हाथ खड़ा करके बताइए मुझे कौन कौन पूछेंगे। आप पूछिए पहले। बैठ जाइए, बैठ जाइए, बैठ जाइए।
नमस्कार सर, आप सबको। मैंने हमेशा देखा है कि दंगा हमेशा मुसलमान के लोग ही करते हैं, तो मैं राकेश सर से ये पूछना चाहूँगा कि हिंदू राष्ट्र हमारा देश कब बनेगा और कब हम सुरक्षित होंगे?
ये आपने कैसे, ये आपको कैसे अब लगा कि मुसलमान ही दंगा करते हैं हमेशा?
क्योंकि सर हम जब जब भी हम ये कुछ शोभा यात्रा निकलती है तो ऊपर से पत्थर मारते हैं लोग।
वो जो कह रहे हैं, मेरा स्टडी भी यही कहता है कि जो मुस्लिम बहुल इलाके हैं, जिसे आप वॉल्ड सिटी जहाँ पर कहते हैं, जहाँ पहले मुस्लिम आ, आ, लोगों के रहने का केंद्र हुआ करता था, या जो मुस्लिम बहुल इलाके हैं या मुस्लिम पावर सेंटर्स जहाँ रहते हैं, वहीं दंगे होते हैं। आप देखिएगा, और ये दंगे अर्बन सेंटर्स में होते हैं। आप जो रूरल इंडिया में है वो दंगे नहीं होते हैं, वो दो प्रतिशत दंगे होते हैं। उसका कारण आपको बताता हूँ कि जो मुसलमान के गांव वगैरह हैं वो चारों ओर से गांवों के हिंदुओं के घरों से घिरे हुए होते हैं। तो नतीजा है उनको ये डर रहता है कि जैसे ही यदि हम दंगा करेंगे तो बगल वाले गांव आकर के पीटेंगे कूटेंगे, साथ ही जो है उनका आर्थिक बहिष्कार करेंगे, वो खत्म हो जाएंगे। लेकिन शहर में वो चीज़ें नहीं रहती हैं। आप देखेंगे कि दिल्ली में दंगे कहाँ होते हैं, मुस्लिम बहुल इलाके में होते हैं। अहमदाबाद में वही होगा, बड़ौदा में वही होगा, भिवंडी में वही होगा, अलीगढ़ में वही होगा। जो अलीगढ़ के दो इलाके हैं, ये जो
नहीं सर, दंगा करने के लिए तो दो दो वर्ग चाहिए ही ना, हमने सामने के लिए तो चाहिए ही
देखिए देखिए
एक साथ से ताली बज रही है
चाहिए, उसमें तो दो ही लोग होंगे।
मैं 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 आपको बता रहा हूं, दंगा बिल्कुल आप सही कर रहे हैं।
से लोग हैं।
एक बात भाई ने कहा कि भाई दंगे में मारे कौन जाते हैं। एक बार मैं आपको बताता हूं, एक इस देश के बहुत प्रतिष्ठित गृह मंत्री थे, उनके यहाँ मैं 2010 में गया था और मैंने आज एक बहुत बहुत सीधा सवाल पूछा कि इस देश में दंगों की शुरुआत कौन करता है सबसे ज़्यादा? आप तो होम मिनिस्टर हैं, आपके पास फाइल होगी। उन्होंने स्पष्ट कहा, और उनसे झूठ की उम्मीद मैं नहीं कर सकता था, उन्होंने कहा कि दंगों की शुरुआत मुस्लिम ही करते हैं। दूसरी बात, मारे जाते हैं सबसे ज़्यादा वो क्यों? क्योंकि हिंदू, आप देखेंगे कि जो गांधी कहते थे ना, average Hindu is a coward and average Muslim is a bully. Hindu कुछ देर तक लड़ता है फिर भाग आता है, लेकिन फिर ये क्या करते हैं, आपने देखा होगा कि ये पुलिस के सामने भी वो दंगे करने पर उतारू रहते हैं, बोलते हैं पुलिस की गोलियों से सबसे ज्यादा मारे जाते हैं। उत्तर प्रदेश में, मेरठ में, मलियाना में, आप जहां भी आप देखेगा, ये पैटर्न आपको बता रहा हूं, ये अध्ययन के आधार पर बता रहा हूं, कोई मैं ऐसे नहीं कर रहा हूं। ये होता क्यों है, सवाल ये है। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद इस देश के हिंदुओं ने विभाजन तो इसी आधार पर स्वीकार किया था ना कि भाई चलो अब कम से कम ये भला टल जाएगी, इस देश में अब ये नहीं होगा, दंगे नहीं होंगे, हिंदू मुस्लिम की समस्या नहीं रहेगी। लेकिन क्या ऐसी चीज है मुसलमानों में कि मुसलमान हर जगह जहां भी रहता है वो असंतुष्ट ही रहता है। जहां वो एक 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 अंतिम बात कह लेता हूं बस, मैं आपको इसका कारण बताता हूं।
आप दोनों में से जवाब दे सकता है कोई भी।
वो असंतुष्ट इसलिए रहता है क्योंकि वो अपनी आइडेंटिटी में इतना क्लोज्ड है कि वो खुले समाज के लिए, वो जीने के लिए वो वो उसकी उसकी चेष्टा ही नहीं रहती है। जहां वो है, जहां शरीयत है वहां भी दुखी है, और जहां नहीं है शरीयत वहां शरीयत लाने के लिए दंगा करता है, जहां शरीयत है वहां भी आपस में मारपीट करते हैं।
चलिए जवाब ठीक, बोलिए
ये पीयू
ये ये
बोलिए बोलिए
रिसर्च सेंटर का स्टडी है कि पचासी प्रतिशत इस्लामिक रेडिकलिज्म में मारे जाने वाले लोग मुसलमान ही है।
बोलिए।
मैं ये कह रहा हूँ कि ये अभी प्रोफेसर साहब कह रहे पूरी दुनिया घूमे। मैं इस सुविधा इराक में कौन से हिंदू थे, कौन से मुसलमान थे, किस मुसलमान ने बम चलाए, जो है अफगानिस्तान में कौन कौन से
मुसलमानों के अलावा किसने बम चलाए?
सर सुन ले, बोले बोले जवाब।
सुनो सुनो सुनो, हाँ यार आप बोलने लगते हो, अपनी अमेरिका ने चलाया, आपके ने हमारे दिया, आपने उसको वो दिया।
नहीं, मुसलमानों के अलावा किसने बम चलाए बताओ ना। नहीं सीरिया में, नहीं सीरिया में मुसलमानों के अलावा किसने बम चलाए?
अच्छा बंस, बंसल जी, बंसल जी, बंसल जी, अधिकार है
अरे भाई सीरिया में अमेरिका ने चलाया, आपको सब मालूम नहीं।
अरे वो वो तो वो तो
सुनिए
उनको, देखिए सीधा इल्जाम लगाया है।
वो, वो तो बम्बार्डिंग हो रही थी।
अरे यार ये आदमी कैसे हैं, इन्हें ये दंगा बढ़वाने वाले लोग हैं सर।
अरे वो आतंकवाद तो सीरिया में मुसलमान ही कर रहे थे भाई साहब। यार ये दर्शक
बोलने तो
हम ये कह
जानते हैं अच्छी तरह से।
दे, बोलने दे, बोले।
रहे हैं कि मक्का मस्जिद में बम ब्लास्ट हुए, मुसलमान घायल हुआ, मुसलमान मरा, मुसलमान बंद हुआ। जो है समझौता एक्सप्रेस में मुसलमान थे, उसमें बम चलाया, मुसलमान ही बम चला रहा था, मुसलमान ही बन रही बम बन रही थी।
अरे तो पाकिस्तान में कौन सा हिंदू है बम चलाने वाला?
अजमेर दरगाह पे बम चला, इधर सुना आप, आप बोलो, हम ये कह रहे हैं कि इस इस के, नूह के अंदर जो हुआ है वो गलत है, उसमें हमारे हिंदू भाई मरे।
अफगानिस्तान में कौन है? सीरिया में कौन है? और बांग्लादेश में कौन है बताओ ना? टर्की में कौन है?
या मैं पूछ रहा हूँ गुड़गांव में किसने बम, बम, बम चलाए, वो मस्जिद जलाई, किसने आज मौलाना को मार दिया, वहाँ कौन सा दंगा हो रहा था?
अरे आपके लोग होंगे वो विक्टिम कार्ड खेलने के लिए, और क्या है?
आप अब हमारे अरे तुरंत आप आप ये सुनो, अभी मणिपुर में जो हो रहा है, एक मिनट, आप मणिपुर, अरे भाई आप मनोज बंसल जी, सियासत नफरतों के जख्म भरने ही नहीं देती, जहां भरने पे आता है तो ऐसी मक्खी बैठ जाती है, ये जख्म भरने नहीं देंगे देश के, मैं बना रहे हैं जख्म जख्म।
विक्टिम कार्ड खेलने के लिए आपके लोग होंगे, मैं बता रहा हूं, मुझे पता है। जब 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 देखो, जब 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 वो Mewat के पापों को छुपाने के लिए, जैसे उन्होंने कहा ना कि राजनीतिक षड्यंत्र है, राजनीतिक षड्यंत्र का हिस्सा है। मक्खी देखिए, जख्म तो आप बनाने जो जब भरेंगे कैसे आप जो बनाने वाले लगातार हैं तो।
मैं ये कह रहा हूँ अभी मणिपुर हुआ है, मैं एक मिनट एक मिनट, मैं ये कह रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी जब जब सरकार में आई, डबल इंजन की सरकार
हाँ ठीक है, बोलिए।
फिर आगे भाजपा, फिर आगे भाजपा, फिर आगे भाजपा।
आई, डबल नो इसलिए बता रहा हूँ, हमें कह रहे हैं अटल जी के ज़माने में गुजरात जला, मणिपुर जला मोदी जी के ज़माने में, जो है खट्टर जी के ज़माने में, और जला क्या कहते हैं हरियाणा जाटों वाली लड़ाई में, और उत्तर
अरे भाई नीली में
अरे खट्टर जी के
प्रदेश में जला
दंगे कहाँ हुए थे,
जमाने में, मामन खान के जमाने में, अरे खट्टर
जो है,
अहमदाबाद में दंगे कैसे हुए थे, भिवंडी
के जमाने में, मामन खान के जमाने में,
अरे खट्टर से पहले जो हुआ
में दंगे कब हुए थे?
अरे मामन खान ने करवाया ये तो, ये तो सारा सारा जड़ उस फसाद की जड़ मामन
तीन हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, जाट जाट जाटों के जाटों के
अच्छा एक बात बताइए,
खान है, उस फसाद की जड़
रिजर्वेशन के चक्कर में जला।
अरे अच्छा
मामन
और ये मैं
एक बात,
खान है।
बता रहा हूँ कि उत्तर प्रदेश जला,
एक बात बताइए हाजी खान साहब, खान साहब, खान साहब,
एक नहीं है, वहां तो दो दो विधायक हैं
एक
जब
जो झगड़ा करने वाले।
जब
जब से एक सेकंड,
अरे वो
जब जब
आपने आपने
आपके विधायक तो सीधे
जब जब ऐसे लोग
उदाहरण देके बताया
विधानसभा में कह रहे थे, वो तो
ऐसे इनके भाई के आएंगे,
बीजेपी की सरकार होती है दंगा होता है।
विधानसभा में चिल्ला रहे थे कि Mewat में घुस
हाथ से
बंसल जी एक मिनट, बंसल जी एक मिनट, एक मिनट, नहीं,
के दिखा दो कोई।
हाथ से जब जब
ये भाजपा के बनने से पहले, ये ये जब बनी तो उसके बाद ही सरकारों में कहीं आई ना, तो इनके बनने से पहले देश में दंगा नहीं होता था।
मैं इन्होंने कहा पचास हजार दंगे हुए, हाथ से हम ये कह रहे हैं जब हो या आज हो, इंसान मर रहा है, भारतीय मर रहा है, हिंदुस्तानी मर रहा है, जब जब आते एक मिनट एक मिनट सर, एक
चलिए कोई और कौन आपको पूछना था, बोलिए।
सर मैं ये पूछना चाहती हूँ कि अगर ऐसी कोई भी न्यूज़ वहाँ थी कि कोई क्रिमिनल उस यात्रा में है जो वहाँ के लोग नहीं चाहते थे कि वहाँ रहे तो क्या ये काम उनका काम था, उनकी ज़िम्मेदारी थी कि वो haryana police को ये जाके बताए ताकि वो उस पर एक्शन ले और उस क्रिमिनल को पकड़े, ना कि वहाँ के लोगों के आते कि कोई भी चलती यात्रा पे वो ऐसे पत्थरबाजी फेंके और उसका विरोध करें इस तरह।
खुद कानून क्यों बन गए? रिजवी साहब रिजवी साहब, आप सही सवाल है। ये अगर मोनू मानेसर वजह है कि मोनू मानेसर आ रहा था, इससे लोग भड़क गए, तो पुलिस को बताते, दबाव बनाते कि ये आदमी यहाँ नहीं आना चाहिए, ये सवाल है इनका।
नहीं नहीं, उससे पहले फिर मैं कह रहा हूं, देखिए मैं फिर यही कह रहा हूं कि ये बहुत बड़ी साजिश है।
खुद क्यों किया वहां पत्थरबाजी?
कौन लोग वहां पे आए, क्यों भेजे गए, इसका अभी जांच हो रही है। खुद वहां के होम मिनिस्टर कह रहे हैं कि हम इसको जांच कर रहे हैं, अभी लोग अरेस्ट हुए हैं और अरेस्ट होंगे, सब इंक्वायरी होगी, सब सामने आएगा कि कौन लोग थे। मकामी लोग, वहीं के लोग ऐसा नहीं करेंगे, ये आप सोच लीजिए। ये बाहर से जो तो अभी पता चल जाएगा ना।
अच्छा,
और मैं फिर कह रहा हूं कि
कैसे आपको नहीं, जब पता ही नहीं चला तो आप कैसे कह रहे हो?
अरे भाई हिंदू
ये बहुत बड़ी
नहीं, जब
हिंदू दिखा रहे कि
साजिश है और
पता नहीं चला तो आप कैसे कह रहे हो वहां के
हमारे इलाके में
ये सिर्फ
लोग ऐसे
शांति से रह रहे
चुनाव है।
नहीं है?
चलिए
मुसलमान,
आपने कैसे
मैं फिर, और
पैंतीस
सर्टिफिकेट दे दिया बताओ
ये मैं नहीं कह रहा हूं,
मुसलमानों को एक हिंदू ने बना।
ना,
आप नहीं देख रहे ऐसी भाई,
सतपाल मलिक कह रहे हैं,
आपने सर्टिफिकेट
आप नहीं देख रहे
सतपाल मलिक
कैसे दे दिया?
भलाई की कोई चीज।
आप कह रहे जांच हो रही है, फिर भी
कह रहे हैं ये।
चलिए, एक, एक बच्ची ये सवाल पूछ रही है, ठीक है, बोलो, बोलिए बेटा,
सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट बांट रहे हो।
कोई भी रैंडम न्यूज़ जिसकी वजह से वहाँ जो कि मोनू मानेसर के शोभा यात्रा में मौजूद होने की थी, जिसकी वजह से वहाँ इतने दंगे भड़क गए, तो आगे देखा जा सकता है कि किसी भी फेक न्यूज़ से देश में ऐसे ही दंगे होते रहेंगे।
हम्म, बिल्कुल भाई, इनको तो बहाना चाहिए,
नहीं, बिल्कुल ये ये सवाल बहुत अच्छा है। इसीलिए सरकार की जिम्मेदारी होती है कि अगर ऐसा कोई वीडियो आता है, एक मिनट देखिए,
बस अपनी जिम्मेदारी मत समझना,
बोलिए।
सरकार की जिम्मेदारी, अगर कोई गलत गुमराह कुन फेक न्यूज है उसको रुकवाया जाता है, और जो लोग ऐसी फेक न्यूज
सारी सारी जिम्मेदारी सरकार की है। कौन रोकेगा भाई?
अरे
आपके लोग रोकेंगे,
चलवाते हैं, लेकिन बीजेपी खुद ही चलवाती है फेक न्यूज,
पुलिस का काम है, पुलिस का कौन रोकेगा, पुलिस का काम है।
आपके लोग रोकेंगे।
खुद ही चलवाती है।
बंसल जी आप जैसे हम जैसे
अरे Mewat
आप
लोगों का काम है,
में तो Mewat
बताइए, आप लोग खुद
लेकिन आप दंगा
तो
बताइए,
भड़कवा रहे हो, आप दंगा
हाईटेक हाईटेक
वीडियो
आप समझे नहीं,
भड़कवा
एरिया है,
आप
रहे हो, हम
जय श्री
समझे
ये पता है आपको?
समझे
राम का नारा
नहीं, आप समझे नहीं, आप समझे नहीं।
इसका हब है ये,
लगाकर कौन लोग मारते हुए
रिजवी
Mewat जो है
दिखते हैं,
साहब, रिजवी साहब,
ना मोबाइल का हब है।
और क्या
आप उसका,
ए, एक,
उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होती है?
आप, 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 आप उस लड़की का सवाल समझे नहीं। वो ये कह रही है कि अगर यहाँ मोनू मानेसर वजह बना बता दिया, कल को कोई फेक न्यूज, आजकल तो फोन का जमाना है, इंटरनेट का जमाना है, कहीं पर कोई झूठी तस्वीर, झूठी खबर आ जाएगी अब हमारे फोन पर और हम निकल पड़ेंगे डंडा पत्थर लेकर के।
ये तो
इसीलिए कहा जाता है
नहीं, इसीलिए तो मैं कह रहा
बहाने से भड़कते हैं जी,
अफवाहों से सावधान
हूं, बहुत अच्छा
ये बहाने से भड़कते हैं।
रहो।
सवाल किया है कि इसीलिए सरकार की जिम्मेदारी होती है बाकायदा जो
अच्छा सवाल किया,
फिर सरकार की जिम्मेदारी, अरे अपनी भी कुछ जिम्मेदारी समझ लो यार।
इंटेलिजेंस है। अच्छा, सरकार कुछ नहीं, ये सरकार में जब से आए हैं इनको लगता है सरकार कुछ है ही नहीं, ये
अरे सरकार सरकार सरकार
चलिए एक आध सवाल हम और
अपोजिशन में अब भी बने रहना चाहते
गोली चलाओगे आप,
ले लेंगे
हैं। आप सरकार
जिम्मेदारी सरकार की।
उधर से रुको, आज जरा
है, आपकी
पत्थर फेंकोगे आप, जिम्मेदारी
बच्ची बच्ची
जिम्मेदारी है सब रोकना।
सरकार की।
बोलो,
वाह भाई वाह,
सरकार चाहे तो परिंदा पर नहीं मार सकता। योगी जी ने दिखा दिया, पूरी कांवड़ यात्रा हुई,
इधर इधर इधर
वो डंडा
बोलो
योगी जी ने कहा
चाहिए,
बेटा, बोलो।
था कि कोई
मतलब आपको डंडा चाहिए,
सवाल
हथियार लेकर के नहीं
आपको
सवाल सवाल सवाल
जाएगा,
डंडे के आ रहे हैं,
सवाल
कोई गलत बयानबाजी नहीं करेगा।
मतलब आप डंडे
देख
सवाल,
के आ रहे हैं,
लीजिए आप,
बंसल जी, बंसल जी
आपको तो डंडा चाहिए, तब
पूरा मुहर्रम खत्म हो
सवाल बोलिए
मानेंगे नहीं तो नहीं मानेंगे।
गया, यहां पे हो गया।
बेटा, बोलिए बोलिए बोलिए, आ रही आवाज आ रही है आप।
तो मेरा सवाल तो मेरा सवाल ये है कि जैसे कि नूंह में जो भी हुआ उससे जो राजनीति ना करके हम इस पे कड़ा एक्शन ले सकते हैं, तो आप क्या सोचते हैं कि कड़ा सा कड़ा एक्शन जो होगा वो क्या होगा?
बंसल जी बताइए, आप बताइए।
देखिए, कड़े से कड़े एक्शन के लिए हमने कहा है कि उसका पूरे Mewat एरिया का डीप सैनिटाइजेशन होना चाहिए। जहाँ जहाँ भी जैसे जैसे अपराधी तत्व और जिहादी तत्व और ये जो आतंकवादी मानसिकता जहां जहां पनप रही है उन सबको डीप सैनिटाइज करके और उनको बाहर निकालना पड़ेगा, नंबर वन। नंबर टू, हमने ये कहा है कि वहां पर जो है ना एक आरएएफ की या अगर वो बीएस अपने
और बजरंग दल, वीएचपी और ये सब जो
बीएसपी पर पाबंदी होनी
सिक्योरिटी फोर्सेस की एक
हथियार की ट्रेनिंग दे रहे
चाहिए। ये
बटालियन परमानेंट
हैं जगह
हथियारों की ट्रेनिंग
ये देखो
जगह, इस पर भी पाबंदी लगनी चाहिए ताकि ये
आसाम में भी पकड़े गए, आसाम में भी पकड़े गए अभी
अरे हाँ भाई हाँ,
अफगानिस्तान
अभी पकड़े गए आसाम
अगर
पाकिस्तान न बने।
में। ये ऐसे लोगों के खिलाफ पुलिस
अगर हथियारों की ट्रेनिंग दे रही है तो बिल्कुल जरूर पकड़ो।
नौजवानों
पर पाबंदी कर।
अरे भाई क्या यार सौरभ जी,
को ये बड़े बड़े लीडरान अपने बच्चों को तो
आप मान रहे, चलिए आप
बारी
अमेरिका पढ़ाते हैं, कनाडा पढ़ाते
भी कह रहे हैं कि हथियार
बारी मेरी है।
हैं, और जो गली में बेचारे बेरोजगार हैं उनको
हथियार हथियार चलाना कोई सिखा रहा है तो उसको ही पकड़ो।
देखिए देखिए, अरे
हथियार दे करके उनको
बोल रहे हैं, वो बोल
देखिए,
आतंकवादी बनाते हैं।
रहे हैं, इसी बात को कह रहे हैं।
अरे देखिए सुनिए, आतंकवादी कौन बना रहा है, आतंकवादी कौन बन रहा है, और ये छोटी छोटी अफवाहों से कौन भड़क रहा है, भड़कने के बाद पत्थर कौन फेंक रहा है, गोलियां कौन चला रहा है, पहाड़ी के ऊपर चढ़ के मंदिर के ऊपर हमला क्यों कर रहा है,
हम मान ही नहीं रहे हैं। वो सब,
ये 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 ट्रेन में हुआ,
ये सबको पता है।
वो सब
अब ये ये ये
ट्रेन में जो हादसा हुआ
खरीदे, वो
तो ये
जीआरपी में, इनके
सब
ये सौ
जैसे
खरीदे हुए लोग
सौ
लोगों की वजह से हुआ,
थे।
सौ चूहे खाए पतैया हर
आप
क्योंकि ये ये
हज को चली वाली बात है
इंक्वायरी कर लीजिए।
लोगों के मानसिक उपलब्धता, उनके जहन को खराब कर रहे हैं देश के लोगों को।
इनकी तो।
क्या जो, जो आपने अरे हमने तो देश को बनाया है, हमने देश को बनाया, एटम हमने दिया है,
अरे जैन के आपने तो पूरे देश को बर्बाद कर दिया। आप जैन की बात करो, यहाँ तो पूरा देश ही बर्बाद होने को चाहिए।
चलिए सर, देखिए आज वक्त इतना ही था, लेकिन जो सवाल आए मुझे
हमने फिल्म इंडस्ट्री खड़ी करी है, हमने हिंदुस्तान में क्रिकेट को खड़ा करा है, हमने साइंटिस्ट
किसने?
लगता है बच्चों के
दिए,
आपने
जो सवाल थे
हमने
साइंटिस्ट,
उन्होंने
हाँ एपीजे
ओहो इस्लाम ने
उन्होंने
अब्दुल कलाम,
साइंटिस्ट।
मेरे ख्याल से एक दिशा
इस्लाम
अरे
दी है
कलाम दिया हमने,
सौरभ जी,
सरकारों को भी, समाजों को भी।
हिंदुस्तान में दिलीप कुमार दिया हमने,
सौरभ जी एक
क्या
हमने
बड़ी बात,
हमें
अजहरुद्दीन दिया, हमने
सौरभ जी एक,
एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहना है, तो
शाहरुख खान दिया, हमने
एक बड़ी बात, अरे
क्या जिम्मेदारियां
सलमान खान दिया, हमने इंडस्ट्री दी
सौरभ जी
हम सबकी है।
पूरी।
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सर, बंसल जी, रागी साहब, खान साहब, रिजवी साहब, और आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया, आप लोग स्टूडियो में आए।
ये कह रहे हैं हमने, हमने विज्ञान दिया, यूं कह रहे हैं। जाओ।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।